हाई स्टुडेंट कैसे हैं आप माई नेम इस विद्या सागर सिर्वास्तो देखों स्टुडेंट इसमा हम लोग पढ़ रहे हैं फर्स्ट एर न्सीयार्टी के निमेरिकल चैप्टर लाज आफ मोशन हमने लिया कोश्चर नंबर 4.18 according to new book 5.18 according to old book two billiard balls each of mass 0.05 kg moving in opposite directions with speed 6 meter per second collide and rebound with same speed. what is the impulse imported to each ball due to the other let कर लिया हमने let two billiard balls are a and b mass of the balls ma is equal to mb 0.05 kg वो given है हाँ अब initial velocity हमने ua देखे a की initial velocity b की ओर है और b की initial velocity a की ओर है तो ua दे रखा है 6 meter per second और ub हमारा opposite direction का है तो minus का हो गया 6 meter per second final velocity यहाँ वी यह है तो यह कहरा rebound हो रही तो जितनी speed से इधर आ रही है उतनी इधर जा रही है तो यानि final velocity इसकी minus हो गई है कि इस direction का हो गया और इसका हो गया इस direction का ठेख impulse imported by balle ठेख तो i a हो गया हमारा और is equal to होता है change in momentum change in momentum ठेख आब यहाँ change in momentum क्या हो अब फाइनल मोमेंटम माइनस इनिसियल मोमेंटम तो यहाँ a va final momentum माइनस m a u a initial momentum ठेख i a हमारा हो गया m दोनों common है m common लेलो तो m a ठेख va minus u a va minus u a value रख दो 0.05 अब va हमारा कितना है minus का 6 है और minus u a कितना है plus का 6 है तो 6 6 हो गया 12 ठेख is equal to यह देखे minus का 12 हो गया तो minus बाहर कर दे रहे है 0.05 into 12 हो गया यानि आई यह जो हमारा हो जाएगा minus का 0.60 ठेख निउटन इन्टू सेकेंड और किलोग्राम मीटर पर सेकेंड दोनों कोई भी उनिट आप लिख सकते है अब जितना impulse इसने गेन किया ठेख एवाले ने उतना ही b का भी होगा लेकिन direction दोनों की opposite होगी ठेख ठेख नाओ IB is equal to ठेख ठेख चेंज इन मोमेंटम का होई फार्मूला Mb, Vb, माइनस, Mb, Ub, Mb कामन लेलो, ठेख, Vb हमारा है, माइनस, Ub, Mb, 0.05, Vb, Vb हमारा है, 6, माइनस, माइनस, प्लस, 6 हो गया, 0.05 इन्टु 12, ये आगया, 0.60, IB, ठेख, यूनिट, दोनम कोई भी लिख सकते हैं, न्यूटन इन्टु सेकेंड और किलोग्राम मीटर पर सेकेंड, किलोग्राम मीटर पर सेकेंड और न्यूटन इन्टु सेकेंड, तो A का जो इंपल्स है, माइनस का 0.60, न्यूटन सेकेंड, और किलोग्राम मीटर पर सेकेंड, B का जो इंपल्स होगा, वो 0.60 होगा, यहाँ माइनस है, यहाँ, प्लस है, यानि दोनों इंपल्स इक्वल होंगे, पर इनकी डारेक्शन्स अपोजिट होंगी, ओके स्टुडेंट, आप हमारा चैनल देखते रहे, लाइक और सब्सक्राइब करते रहे, और अपना ग्यान बढ़ाते रहे, गुड़ डे स्टुडेंट्स,